Hello friends, welcome to amazing kitchen recipes. तो आज इस वीडियो में मैं आपके संग बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी स्टफ्ड शिमला मिर्च की सब्ज़ी लेकर के आई हूँ। बहुत ही यमी लगते हैं और आप इन्हें चपाती के साथ में या पराठों के साथ में खाइए, ये बहुत ही यमी लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं स्टफ्ड शिमला मिर्च। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पे स्टफ्ड शिमला मिर्च बनाने के लिए मैंने आठ से दस छोटे आलू लिए हैं। आप छोटे बड़े कैसे भी ले सकते हैं। और ये boiled potatoes हैं जिन्हें मैं मैश कर रही हूँ। तो अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे, आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से मैंने मैश कर लिया है और अब इसमें मैं ऐड करूँगी बारीक कटी हुई एक मीडियम साइज़ की onion. तो ये मैंने onion डाल दी। इसी के साथ में मैं दो हरी मिर्च डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में मैंने थोड़ी धनिया पत्ती डाली। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, आधा चम्मच ही मैं डाल रही हूँ Kashmiri lal mirch powder. इसी के साथ में मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ anardana powder. एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे garam masala powder और वन फोर्थ चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ चाट मसाला पाउडर। स्वाद अनुसार मैं इसमें salt यानी नमक ऐड कर रही हूँ। आप अनारदाना की जगह अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट अनारदाना से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है सारी चीज़ों को। और यहाँ पे मैंने तीन शिमला मिर्च ली हैं, तो इन्हें इस तरीके से कट कर लेंगे। तो आपको इस तरीके से पीस से कट करना है और जो इसके सीड्स हैं इन्हें भी निकालना है। तो सीड्स को भी रिमूव कर लेंगे। तो इस तरीके से नाइफ़ से कट करेंगे, बट इसे आपको फेंकना नहीं है। इसे एक प्लेट में पहले तो मैं साइड में रख रही हूँ। तो ये मैं सारी जो ये शिमला मिर्च है जिन्हें मैंने कट किया है, इनके सीड्स मैं इस तरीके से करके निकाल लूँगी। और अब ये जो सीड्स हैं इन्हें मैं फ़ाइन चॉप कर लूँगी चॉपर में। आप चाहें तो इन्हें ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इन्हें चॉप कर लिया है और इसे मैं मिक्स करूँगी जो आलू मैंने बनाया था मसाले वाला उसमें। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा शिमला मिर्च का इसमें, तो आपको इसे फेंकना नहीं है, इसे भी ऐड कर देना है ये जो हमने मसाला तैयार किया है आलू का इसमें। और बस अब क्या करेंगे कि शिमला मिर्च में ये जो आलू है इन्हें स्टफ़ कर देंगे। तो अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए आलू को अच्छे से इसमें स्टफ़ करेंगे।
और अच्छे से प्रेस कर देंगे। और इसी तरीके से ये जो बाकी की शिमला मिर्च है, इसमें भी आलू का ये जो मसाला है इसे इस तरीके से स्टफ़ कर देंगे। तो ये सारी शिमला मिर्च में मैंने स्टफ़ कर लिया है और यहाँ पे एक पैन चढ़ा रही हूँ मैं, फ्लेम मैंने ऑन कर ली है और इसमें दो तीन बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाला। तो ऑयल को इस तरीके से फैला देंगे और थोड़ा गर्म होने देंगे। और अब सारी शिमला मिर्च को इस तरीके से पैन में रखेंगे और इन्हें अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। तो बहुत ही कम ऑयल में आपको ये काम करना है और इन्हें ढक कर के पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम में। ढक के पकाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो पानी रहता है शिमला मिर्च में वो ऊपर आता है। तो तीन मिनट हो गए हैं, तो इन्हें अब फ्लिप कर देंगे, इस तरीके से पलट देंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से टोस्ट हो गए हैं आलू। और इन्हें अब इस तरीके से करके भी दो से तीन मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम में पकाएंगे। तो बहुत अच्छी तरीके से आपको इन्हें पकाना है इस तरीके से, बट फ्लेम आपको मीडियम हाई ही रखनी है। तो चलिए फिर से चेक करते हैं। तो ये देखिए ये ये जो इनका नीचे वाला साइड था ये भी अच्छे से ये देखिए फ्राई हो गया है। तो अब इन्हें फिर से इस तरीके से फ्लिप करेंगे और फिर से दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम में इन्हें अच्छी तरीके से टोस्ट कर लेंगे या फ्राई कर लेंगे। तो ऐसा आपको दोनों साइड में करना है, दो दो मिनट के लिए, तीन तीन मिनट के लिए आपको इस तरीके से करके इन्हें फ्राई करना है। तो बस अब ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो बस अब इन्हें निकाल लेंगे और एक प्लेट में रख देंगे। तो ये देखिए मैंने सारी शिमला मिर्च जो है उन्हें निकाल लिया है और अब इन्हें साइड में रखूँगी और इसी पैन में मैं तीन बड़े चम्मच ऑयल और ऐड कर रही हूँ और ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ जीरा। इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ one spoon ginger garlic paste, यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ में मैं इसमें टू मीडियम साइज़ onion का पेस्ट डाल रही हूँ। अब मीडियम फ्लेम में इसे बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे। जब तक कि onion गोल्डन कलर की ना हो जाए तब तक भूनेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से जब एक गोल्डन कलर आ जाए तब इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें हाफ टी स्पून डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच Kashmiri lal mirch powder, एक बड़ा चम्मच मैंने डाला धनिया पाउडर यानी Coriander powder. और फ्लेम इस टाइम पे मैंने बिल्कुल लो रखी है। और इसी के साथ में मैंने इसमें तीन टमाटर का प्यूरे डाला है। तो यहाँ पे जो मैंने टमाटर लिए थे वो मीडियम साइज़ से थोड़े बड़े साइज़ के लिए थे और विंटर का टाइम चल रहा है तो टमाटर जो है काफ़ी अच्छे आ रहे हैं मार्केट में, रेड वाले। अब यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार नमक यानी salt ऐड करूँगी। तो नमक आपको देख के डालना है क्योंकि हमने जो स्टफ्ड शिमला मिर्च बनाई है, अभी टोस्ट की है, फ्राई की है, उसमें भी हमने salt ऐड किया है। अब इसे ढक कर के दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। इससे क्या होता है कि टमाटर बहुत जल्दी भुन जाते हैं। तो बस चलिए चेक करते हैं। तो ये देखिए टमाटर जो है बहुत अच्छे से भुन गए हैं। तो ये देख सकते हैं आप कि जो ऑयल है वो सेपरेट हो गया है, इसका मतलब टमाटर भुन गए हैं। और मैंने इसमें हंड्रेड एम एल पानी ऐड कर दिया है। अगर आप थोड़ा लूज़ ग्रेवी चाहते हो तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी और ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैं एक छोटी चम्मच garam masala powder ऐड कर रही हूँ। और इसी के साथ में मैं इसमें थोड़ी सी भुनी हुई kasturi methi, साथ में थोड़ा धनिया पत्ती भी मैंने ऐड कर दिया है। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च जो मैंने फ्राई करके रखी थी मसाले वाली। तो इसे इस तरीके से ही आपको रखना है पहले। यहाँ पे आपको kasturi methi powder ज़रूर ऐड करना है। मुझसे वो क्लिप मिस हो गई थी जब मैंने kasturi methi powder ऐड किया था, तो आपको ज़रूर ऐड करना है। और यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया है और मैं इसे मीडियम हाई फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए पकाऊंगी। फ्लेम आपको बहुत लो नहीं रखनी है, मीडियम हाई ही रखनी है। तो चलिए चेक करते हैं। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और अब बस इसे बिल्कुल हल्के से फ्लिप कर देंगे और अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और तीन से चार मिनट तक इसे बिल्कुल लो फ्लेम में पका लेंगे। तो चार मिनट हो गए हैं और ये जो स्टफ्ड शिमला मिर्च है ये बन करके बिल्कुल तैयार है। और बस अब मैं फ्लेम को ऑफ कर रही हूँ और मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल रही हूँ। और बस अब मैं इसे सर्व करूँगी गर्मा गर्म। तो बहुत ही यमी लगती है, आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। और विंटर में तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है पराठों के साथ में, तो आप इसे ज़रूर बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।